फाल आर्मी वाम मक्की ते हमला करदा है अधे इसनों पूरी तरह तवा कार सकदा है फाल आर्मी वाम लड़ीवार अंडे सुंडियां प्युपे अधिप तंगय बनोदा है पर सिद्य तोरते सुंडियां ही नकसान करदियां हन कीट नाशकां दी बर्तोतों इलावा इस कीडे नू रोकन दे कई होर टंग तरीके हन सर पकी कीट रोक थाम सब तो चंगी बिदी है शुरू बिच ही खेत बिच कीडे दा हमला पता करन सार ही इस दी रोक थाम करनी चाही दी है खेत बिच चंगी तरा नरिखन करो अदे शुरू बिच ही बातावर्न पक्खी दवाईया दी बर्तो नाल इस दी रोक थाम करो इस वीडियो बिच फाल आर्मी बरम दे नरिखन दाटांग दस्या गया है ता जो तुसी अपनी फसल अते प्रवार दे सरख्या कर सको नरिखन तो बाव है के तुसी अपने खेत बिच बुटेयां ते फाल आर्मी बरम दे हमले दी जाच करनी है इस कीडे दियां सुडियां आम तोरते रात नू खान दिया हन इसलिए दिन बिच इस दा पता लगोना मुश्कल हुनदा है सुडियां ही फसल दा नुकसान कर दिया हन अते इना नू शोटी अवस्था विच्छी मेंतरन करना सोखा हुनदा है अंडियां तो निकलन सार ही सुडियां दा आका लग पग एक मिलिमीटर दा हुनदा है इनानो नंगी अख नाल देखना ओखा है इसलिए पत्यां दे हमला देखू पत्यां दे हुनदा हुनदा इस दे पत्यां उत्ते पे मल मुटतल देखके भी लगा सक्दे हुन मक्की देशलियां बनन तो बाद ए सुन्डियां साइड तो मोरी करके इस बिच अंदर बाड़ जान लिया हन इस समय इनन दी रोख थाम ना मुम्किन हो जान दी है इसलिए खेत बिच मक्की उगन तो बाद ही इस कीडे दन रिखन शुरू कर देओ कीडे दा नरिखन मक्की दे मुड़ें तक पहुंचन तक करो इस तो बाद जे मक्की उपर कीडा मिलदा भी है ता असी फसल बचा ली जादा कुछ नहीं कर सकते कीडे दा शुरू बिच ही पता लगोना बहुत महत्तंपुर्ण है कीड नाशक दे सप्रेत वबाद खेत बिच फाल आर्मी वंदा नरिखन नहीं करना चाहिदा क्योंके इस नाल तो हड़ी सेद दे माड़ा असर हो सकता है बिशा महर जब सार सिक्या महर दी सला अनसार ही खेत बिच तवारा जाना चाहिदा है मक्की दी शोटी अते गोड़्यां तो उपर दी फसल दा मरिखन करदे समें तहानू अंग्रेजी दे अखर डवल जू दी बंतर अनसार तुरना चाहिदा है इस नालतवादा नरिखन लगातार अते मुकमल होवेगा खेत बिच कीडे दा नरिखन सिरे तो पंज मिटर दी दूरी ते शुरू करना चाहिदा है नरिखन करदे समें तुसी डवली अखर दी बंतर बिच इस तरह चलो के पंज अलग अलग जगा ते उते रुको खेत दियां बाहलियां कतारां बिच नहीं रुकना जाहिदा हूँ इनना पंजा स्थाना ते तुसी दस तो भी बुटेयां उपर फार आर्मी वहम दे हमले दिया निशानियां नू ते आननाल देखो हर एक स्थान ते जांज किते हुए बुटेयां दी गिंती अते हमले आले बुटेयां दी गिंती दार्ज करो इस तरह खेत बिच पंजा स्थाना ते गिंती नू करो फसल दी शोटिया वस्ता बिच सुनदियां शोटियां जा बड़ियां गोल अते लंबियां मोरियां कर सक दियां हन। इस तरह दे हमले वाले बुटेयां दी गिंती नू दर्ज करना चाहीदा है। इस समय जेकर दस बिच्चों दो बुटें उपर हमला दिखाई दिन्दा है ता पसार खिती वड़ी महर नाल फसल दे अब चार दी आर्थिकता वारे सला करो गोड़ें तो उपर दी फसल दे गोब बिचले नमे तिन्ने चर पते त्यान नाल दिखो फसल दी इस स्टेज दे हमले वालियां गोबबा बिच लंबियां अते गोल मोरियां तो इलावा माल मुत्तर भी दिखाई दिन्दा है सुन्डियां भी देखियां जा सकती हैं नरिखन समय एक जगा दे दास तो भी बुटें मगर नमे हमले वाले बुटें दिखिंती करो गोब दे पत्यां बिच ताजे यह हुईयां गोल अते लंबियां मोरियां नो देखो इस स्टेज दे जेकार दास मगर चार बुटें उपर पत्ते खादे हों तां पसार महर नाल फसल दे उपचार दी आर्थिकता वारे इसला करो फाल आर्मी वामनू सर पक्खी कीट रोकतां बिदी नाल कंट्रोल किता जा सकता है पसार महर दी सला बहुत जरूरी है उनना तो मुक्य उनसार सही टंग तरके बरतन बाता बर्न पक्खी कीट नाश कांदी बरतो दी सला लेनी चाहिए है इस नाल असी मित्तर कीडे अते अपने परवार दिम लक्सान तो बचा सकते हैं मक्य दी फसलते जदो बाबुचंडे अते शलियां बन जान दी हैं ता इस कीडे दी रोकतां उक्खी हो जान दी है हमेशा त्यार रहो महरा तो अपने खेतर बिच फाल आर्मी बर्म दे हमले बारे पता करो जे रोकतां बारे ना पता होगे ता पसार महर जा जानकार आदमी तो फाल आर्मी बर्म दी सरपखी रोकतां बारे जानकारी प्राब्त करो बार बार नरीखन शोटी फसलते शुरू करो अधे सरब पक्खी कीट रोख थाम बेदी अपनाओ बार नरीखन पक्खी कीट